सभी को नमस्कार। heritage के VET Plus यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम हरे चारे के महत्व के बारे में जानेंगे और Super Napier घास के क्या फ़ायदे हैं इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। पशु को स्वस्थ रखने के लिए आहार योजनाबद्ध तरीके से देना चाहिए, इसका बहुत ज़्यादा ही महत्व होता है। आहार में जानवर को रोज़ सूखा चारा, हरा चारा और पानी ज़रूरत के हिसाब से देना चाहिए। हरे चारे का बहुत ज़्यादा महत्व होता है, इसके बारे में हम जानेंगे। हरा चारा दो तरीके का होता है, एक जो साल में एक बार पैदा होता है और दूसरा जो साल में दो बार पैदा होता है। साल में एक बार पैदा होने वाले हरा चारा जैसे कि मक्का, गेहूँ, Sorghum, Ragi और Cow peas होता है। साल में दो बार पैदा होने वाले हरे चारे का उदाहरण जैसे कि A P B N one, K one, K two, K three, K four, K five, K six, यहाँ तक कि Super Napier भी इसके अंदर आता है। आजकल Super Napier का विकास ज़्यादा हो गया है। Super Napier का विकास पशुधन संस्थान के द्वारा थाईलैंड में किया गया था। इसका नाम NAPIER PEHCHAN वन रखा गया था। napier की तुलना दूसरे hybrid चारे से, hybrid चारे में प्रोटीन की मात्रा आठ से दस परसेंट होता है और Super Napier में प्रोटीन की मात्रा चौदह से अठारह परसेंट होती है। ये Super Napier किसी भी सीजन में आसानी से ग्रो कर जाता है और आसानी से इसका विकास होता है और इसके उत्पादन की क्षमता एक एकड़ में दो सौ metric ton होता है हर साल। यह उत्पादन क्षमता पंद्रह जानवर के लिए लगभग एक साल के लिए पर्याप्त होता है। एक बार Super Napier का विकास हो जाए तो दस साल तक लगातार इसका कटाई कर सकते हैं। Super Napier का तना सीधा और मीठा होता है, यही कारण है कि जानवर इसे ज़्यादा खाती हैं और ज़्यादा दूध देती हैं। अगर Super Napier को कांटा मारने वाले मशीन से काटा जाए तो जानवर ज़्यादा खाते हैं और कम से कम मात्रा में नुकसान करते हैं और ज़्यादा दूध भी देती है। किसान को कम खर्च में Super Napier का ज़्यादा उत्पादन होता है। अब हम Super Napier की खेती करने के बारे में जानेंगे। सबसे पहले खेत का जुताई करते हैं। इसके बाद दस metric ton गाय का खाद और चालीस किलोग्राम Nitrogen, बीस किलोग्राम Phosphorous और बीस किलोग्राम Potassium जोते हुए खेत में डालते हैं। अगर खेत के अंदर जिंक की कमी हो तो जिंक भी खेत में डालते हैं। अब खेत में बुआई की तैयारी करते हैं। एक तने से दूसरे तने के बीच में ढाई फीट की दूरी रखते हैं। Super Napier के एक पेड़ में दो पत्तियां हों तभी तने को काटें और काट कर ले आएँ। तने का एक पत्ती सूर्य के किरण से पैंतालीस डिग्री पे होना चाहिए और दूसरा पत्ती मिट्टी के अंदर होना चाहिए। इसके बाद पानी नियमित तौर पर देते रहें। एक हफ्ते के बाद तने से नए पत्तियों का विकास होने लगता है और जड़ का विकास मिट्टी के अंदर हो जाता है। पंद्रह दिन के बाद पेड़ को पानी के सहयोग से कीचड़ में से अलग कर लेना चाहिए ताकि इसका विकास अच्छे से हो सके। अगर यह काम हो गया तो पेड़ अच्छे से और सीधा होकर के विकास करता है। Super Napier घास की पहली कटाई बहत्तर से पचहत्तर दिन के बाद करनी चाहिए और इसके बाद की कटाई अगले चालीस से पैंतालीस दिन में करनी चाहिए। Super Napier को कम खर्चे के अंदर ज़्यादा उपज कर सकते हैं। मैं आशा करता हूँ कि किसान Super Napier का खेती अपने खेत में करता होगा और ज़्यादा लाभ उठाता होगा। पड़ोसी किसान के खेत में भी Super Napier की खेती कर सकते हैं। यह Super Napier घास है, इसका प्रयोग हम पिछले एक साल से कर रहे हैं। यह केवल ज़्यादा दूध ही नहीं, ज़्यादा फैट परसेंट और एस एन एफ परसेंट देता है। अधिक जानकारी के लिए हमारे heritage के VET Plus यूट्यूब चैनल पर जाएं और लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।